हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। इससे पहले तो मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है मधुमक्खी के ऊपर, यानी हनी बीज के ऊपर, बट आज का टॉपिक अलग है। आज आप जानेंगे कि अगर आपके घर में मधुमक्खी ने छत्ता लगा दिया है तो उसे हटाना चाहिए या नहीं, ये शुभ होता है या अशुभ होता है। वीडियो बहुत छोटी सी होने वाली है, इसलिए लास्ट तक बिना स्किप किए देखिएगा। हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट जानकारी आप मिस कर दें। और अभी तक आप हमारे परिवार का सदस्य नहीं हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमारे फैमिली के मेंबर बन सकते हैं और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके आप डेली का अपडेट पा सकते हैं, क्योंकि डेली मैं दो वीडियो डालती हूँ। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि अगर मधुमक्खी ने आपके घर में भी किसी भी जगह छत्ता लगा दिया है तो हटाना चाहिए या नहीं, शुभ होता है या अशुभ होता है। आज वास्तु के अनुसार बताने वाली हूँ। तो जब भी आपके घर में हनी बी छत्ता बना देती है किसी भी जगह, वैसे तो ये लोग ऐसे जगह पे छत्ता बनाती हैं जहाँ हमारा आना जाना कम होता है। आप कहीं भी ऐसी जगह हो आपके घर में जहाँ आप कम जाते हो तो याद रखिएगा वैसी ही जगह पे ये लोग छत्ता बनाती हैं। वो कोई भी जगह हो सकती है, चाहे आपका पूजा रूम, यहाँ तक कि किसी किसी के बेडरूम में बेड के नीचे ये लोग अपना छत्ता बना देती हैं। अब ऐसे में क्या करें, भगाए या नहीं, शुभ होता है अशुभ होता है? तो वास्तु के अनुसार इसलिए इसे अशुभ कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर डंक है जो शनि और राहु का कारक होता है। डंक यानी कांटा, इसलिए इसे इसके डंक की वजह से थोड़ा अशुभ माना जाता है। अदरवाइज़ ये बहुत पॉजिटिव होती है क्योंकि ये जो अपने छत्ते में भरती है वो शहद है और शहद औषधि है, एक ऐसी औषधि जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखती है, हमारी खूबसूरती को बढ़ाती है, पूजा पाठ में काम आती है, इसलिए इसे बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। रही बात हटाना चाहिए कि नहीं, तो लोग कहते हैं कि अगर आराम से हट जाए तो ज़रूर से हटा दें। आप एक बात बताओ, ये आराम से कैसे हट सकती है? कैसे भी आप हटाएंगे तो इसकी जान जाएगी ही, और अगर आपकी वजह से इसकी जान जाती है तो आप कर्मा क्रिएट करते हैं, आपको पाप लगता है, आपको हत्या का दोष लगता है। इसलिए इसने जहाँ भी छत्ता बनाया है छोड़ दीजिए, क्योंकि आप जैसा सोचते हैं उसी हिसाब से एनर्जी आपके साथ काम करती है। आप अगर सोचेंगे कि ये शुभ होता है तो आपके लिए शुभ ही होगा। अगर आप देखने के साथ साथ ही सोच लेंगे कि ये आ गई मेरे घर में, कुछ ना कुछ अशुभ होगा, कोई ना कोई बीमार पड़ेगा, कुछ ना कुछ ज़रूर दुर्घटना होगी, तो डेफिनेटली होगी। इसलिए आप अच्छी चीज़ें सोचिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो जानते हैं कि अल्कोहल सही नहीं है, फिर भी यूज़ करते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें पता है कि सही नहीं है। यहाँ तक कि सबको पता है कि हमें पॉजिटिव एनर्जी में रहना चाहिए, अच्छी बातें सोचनी चाहिए, तभी हमारे लाइफ में अच्छी चीज़ें अट्रैक्ट होती हैं। लेकिन क्या सब लोग ऐसा करते हैं? नहीं ना। हम अपनी एनर्जी की वजह से अपने लाइफ में दुख, तकलीफ़ सब कुछ आमंत्रित करते हैं, गरीबी अट्रैक्ट करते हैं। तो आपके लिए साफ-साफ यही है कि अगर आपके घर में छत्ता है तो आप बिल्कुल नहीं हटाएंगे। उन्हें थोड़ा सा समय दीजिए, वो लोग खुद ही हट जाएंगे, ज़्यादा टाइम तक एक जगह पे नहीं रहती हैं। और हर रोज़ उनसे जाके ब्लेसिंग मांगिए, हमेशा बोलिए थैंक यू मेरे घर आने के लिए। आपके घर में आने से घर में बहुत सारी खुशियाँ आकर्षित हो रही हैं, हम लोग बहुत हेल्दी होते जा रहे हैं, हमारे पास बहुत पैसे आ रहे हैं, क्योंकि ये पूरी ग्रुप में आती हैं, रानी राजा उनके सैनिक। मतलब यूँ समझ लीजिए कि आपके घर में एक पूरा राज्य आके बैठा हुआ है। अगर आप उनसे हेल्प मांगेंगे, ब्लेसिंग मांगेंगे, आपको लगता है कि नहीं मिलेगी? ज़रूर मिलेगी, आजमा के देखिएगा। और कभी भी ये गलती मत कीजिएगा कि उनके छत्ते को हाथ लगाने जाइएगा। अगर आपकी वजह से इनकी जान चली जाती है तो आप बहुत बड़ा कर्मा क्रिएट करते हैं। तो हमेशा सारे जीव जंतुओं से प्यार कीजिए, पेड़ पौधों से प्यार कीजिए, खुद से प्यार कीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो अपना फीडबैक दीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद से बहुत सारा प्यार कीजिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye.